नमस्कार व्यूअर्स, POWER OF MARKET के एक और इम्पोर्टेंट वीडियो में मैं अभिषेक उपाध्याय आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, मार्केट के अंदर जैसा कि इस वीक में जो इंपॉर्टेंट डेटाज निकल के आए हैं, चाहे आप यूएस के इन्फ्लेशन डेटा की बात करें जो कि पॉजिटिव निकल के आया है और जब उसका इम्पैक्ट हुआ तो आपने देखा कि खासकर अमेरिका के मार्केट में और साथ ही साथ पूरे ग्लोबल मार्केट के अंदर एक शानदार बुलिश रैली देखने को मिली है। सेकेंड इंपॉर्टेंट बात है कि भारत के अंदर भी इन्फ्लेशन पिछले 3 महीने से आप देखेंगे तो लगातार उसमें गिरावट देखने को मिली है और इसका इम्पैक्ट ये होगा कि जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की इस कैलेंडर ईयर के लास्ट में जो मीटिंग होने वाली है उसमें इंटरेस्ट रेट के पूरे चांसेस हैं कि अनचेंज रहेगा, स्टेटस को मेंटेन रहेगा। इसके अलावा FOMC की भी नए साल में जो मीटिंग होने वाली वहां भी पॉसिबिलिटी अब ये बन रही है अमेरिका के अंदर कि कुछ टाइम के लिए आपको इंटरेस्ट रेट जो है पॉज हो सकता है, इंटरेस्ट रेट में कोई भी बदलाव नहीं होगा। और चूंकि लगातार हाई इंटरेस्ट रेट रिजीम है और लगातार इंटरेस्ट रेट बढ़ने की बात भी हो रही थी और अभी FOMC की जो स्पीचेस वगैरह भी हुए थे फेड चेयरमैन मिस्टर पॉवेल के, वहां भी संकेत ये था, पर इन्फ्लेशन की बात उन्होंने कहा था कि इन्फ्लेशन के ऊपर नजर रखना होगी और चूंकि इन्फ्लेशन का नंबर उनकी एक्सपेक्टेशन से भी डाउन साइड होके आया है तो काफी पॉजिटिव रहा है। और आपने देखा होगा कि यही जो है POWER OF MARKET लगातार आपसे कहता है कि ग्लोबल मार्केट के अंदर जो मैक्रो इकोनॉमिकल पैरामीटर्स होते हैं या जो माइक्रो इकोनॉमिकल पैरामीटर्स होते हैं, जब ये इंपैक्ट करते हैं तो आप देख सकते हैं मार्केट के अंदर कोई इंपॉर्टेंट मेजर डोमेस्टिक न्यूज नहीं थी, पर उसके बाद भी nifty स्पॉट में आपने देखा होगा कि 450 500 के आसपास जो लगातार रेसिस्टेंस ले रहा था, सीधे जो है 850 800 के आसपास पहुंच गया। और bank nifty स्पॉट भी जो है 44,000 को क्रॉस करने में काफी परेशानी फेस कर रहा था, उसके ऊपर निकल गया। अब आगे क्या, तो nifty bank nifty का आगे का पूरा कंप्लीट एनालिसिस इस वीडियो में। इसके अलावा ग्लोबल मार्केट आज कैसे ट्रेड कर रहा है वो, और आगे कौन से ऐसे इंपॉर्टेंट डेटा है और ओवरऑल ये जो नंबर निकल के आए इन्फ्लेशन के, साथ ही साथ चाइना का जो इकोनॉमिकल डेटा और TCS के बायबैक से संबंधित इंफॉर्मेशन भी इस वीडियो में मैं आपको आगे देने वाला हूं। तो दोस्तों, अगर अभी तक आपको POWER OF MARKET का काम पसंद आ रहा हो, जो काम हम कर रहे हैं कि लगातार ट्रेडिंग और इन्वेस्टिंग के इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट के अलग अलग कंटेंट को आपके सामने रख रहे हैं, इसके अलावा जो कंपनी स्पेसिफिक कोई भी न्यूज या अपडेट आता है उसका एनालिसिस आपके सामने रख रहे हैं। Nifty bank nifty का टेक्निकल एनालिसिस डेली बेसिस पे, वीकली बेसिस पे रख रहे हैं। इंपॉर्टेंट जो ग्लोबल फैक्टर्स होते हैं उनका भी एनालिसिस आपके सामने लगातार रख रहे हैं। और साथ ही साथ जो वीकली हम सैटरडे को जो वीडियो बनाते हैं उसमें डॉलर इंडेक्स की बात हो, USD INR की बात हो, US 10 year bond yield की बात हो, इंडिया के 10 ईयर बॉन्ड यील्ड की बात हो, कमोडिटी मार्केट में गोल्ड क्रूड जैसे जो इंपॉर्टेंट फैक्टर्स हैं जो आपको पता होना चाहिए, ये सारा एनालिसिस क्रिस्प और रिलायबल तरीके से POWER OF MARKET की टीम आपके सामने रख रही है।
आपको POWER OF MARKETS को केवल सब्सक्राइब करना है। इसके अलावा सोशल मीडिया के अलग अलग इंपॉर्टेंट प्लेटफॉर्म, खासकर टेलीग्राम चैनल पर भी POWER OF MARKETS को सब्सक्राइब करिए। इनकी लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। साथ ही साथ हमारे यूट्यूब चैनल पर भी अवेलेबल है। इसमें हम जो है मार्केट के टाइम में, मार्केट के पहले भी कई तरीके के इंपॉर्टेंट अपडेट देते हैं, खासकर ग्लोबल मार्केट का लगातार नाइट में भी और मॉर्निंग में आपको अपडेट देते हैं। इसके अलावा अलग अलग तरीके के हम अपने जो व्यूअर्स हैं उनके बीच में पोल भी कंडक्ट कराते हैं, चाहे nifty की ओपनिंग की बात हो, bank nifty की ओपनिंग की बात हो, ओवरऑल उनके ट्रेडिंग परफॉर्मेंस की बात हो, किस तरीके से ओवरऑल मार्केट पैन आउट हो सकता है, लास्ट वीक में ट्रेडिंग की उनकी क्या सिचुएशन रही है और उसके रिजल्ट्स भी लगातार आपके सामने रख रहे हैं। ज़्यादा से ज़्यादा लोग हमारे पोल्स में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। आपसे भी हम ये रिक्वेस्ट करते हैं कि जो भी पोल्स हम अपने यूट्यूब चैनल पे अलग अलग सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे कंडक्ट करते हैं उसमें ज़्यादा से ज़्यादा पार्टिसिपेशन करिए, ना केवल अपना वोट कास्ट करिए, इसके अलावा भी जो है आपको उसमें अपना कमेंट भी देना है कि आपका उसके पीछे रैशनाले क्या है, किस रीजन के कारण आपको लगता है कि nifty में गैप अप हो सकती है या किस रीजन के कारण आपको लगता है कि bank nifty में गैप डाउन हो सकती है। ये सारी चीजें आपको ना केवल वोट देना है बल्कि कमेंट के माध्यम से अपना रैशनाले भी हमारे साथ शेयर करना है। तो आशा करते हैं कि POWER OF MARKETS की मुहिम को जिस तरीके से आपने लगातार अपना सपोर्ट बना रखा है, आगे भी आपका सपोर्ट और प्यार इसी तरीके से मिलेगा। चलिए अब nifty के टेक्निकल सेटअप की तरफ चलते हैं। तो nifty का अगर आप टेक्निकल चार्ट देखेंगे तो जो डेली और वीकली के लॉन्ग टर्म चार्ट है वहां पे ट्रेंड काफी पॉजिटिव हो गया है। शॉर्ट टर्म बेसिस पे ट्रेंड की बात करें काफी स्ट्रेंथ लग रही है ट्रेंड में, और इंट्राडे बेसिस पे भी आज जोरदार रैली देखने को मिली है। nifty में आज अगर पूरे दिन की बात करें तो एक आपको साइडवेज ओपनिंग देखने को मिली थी, पर उसके बाद जबरदस्त अप मूव, चाहे मॉर्निंग सेशन की बात करें, इवनिंग आफ्टरनून सेशन की बात करें या जो अपना शाम का सेशन होता है क्लोजिंग के टाइम की, ओवरऑल nifty स्पॉट में काफी स्ट्रेंथ देखने को मिली है। अब रेसिस्टेंसेस की अगर बात करें तो 19,900 का काफी इंपॉर्टेंट रेसिस्टेंस है nifty स्पॉट में, उसके बाद में 20,000 का काफी इंपॉर्टेंट साइकोलॉजिकल रेसिस्टेंस है। सपोर्ट की अगर बात करें तो nifty 600 का काफी इंपॉर्टेंट सपोर्ट है और nifty 450 के आसपास काफी इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। आपको nifty स्पॉट में एक बात ध्यान रखना है कि अब किसी भी तरीके की मेजर बेरिशनेस अभी नहीं दिख रही है। जो भी ग्लोबल इंपॉर्टेंट फैक्टर्स के डेटा निकल के आए काफी पॉजिटिव है और आगे भी जो डेटा निकल के आ रहा है ऐसा लग रहा है कि पॉजिटिव साइड पे डेटा आ सकते हैं। तो ओवरऑल nifty स्पॉट में एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको ध्यान रखना है कि जब तक अभी 19,450 के ऊपर रिटेन है तब तक किसी भी तरीके की मेजर बेरिशनेस डाउन साइड में आने की पॉसिबिलिटी नहीं है। ओवरऑल हमारा जो मानना है लॉन्ग टर्म का, शॉर्ट टर्म का और इंट्राडे बेसिस पे अब nifty स्पॉट का ट्रेंड काफी पॉजिटिव और बुलिश लग रहा है और ये लगातार हम अपना जो स्टांस मेंटेन किए हुए हैं। bank nifty स्पॉट की बात करें तो टेक्निकल चार्ट पर अगर आप डेली और वीकली चार्ट देखेंगे टेक्निकल ट्रेंड पॉजिटिव है, स्ट्रेंथ दिख रही है। शॉर्ट टर्म बेसिस पे अगर हम बात करें तो वहां पे भी चार्ट में काफी मजबूती दिख रही है, इंट्राडे बेसिस पे ट्रेंड पॉजिटिव रहा है। ओवरऑल bank nifty स्पॉट में आपको ये ध्यान रखना है कि 44,500 काफी इंपॉर्टेंट रेसिस्टेंस है। 44,500 के ऊपर अगर ये निकल जाता है तो आने वाले दिनों में ये आपको 44,800 तक जा सकता है। तो कल के लिए 44,500 44,800 इंपॉर्टेंट रेसिस्टेंस है।
सपोर्ट की अगर बात करें तो 43,800 काफी इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, उसके बाद 43,500 का काफी इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। Bank Nifty स्पॉट में आपको एक बात ध्यान रखना है कि अभी भी ये Nifty की तुलना में थोड़ा लेगार्ड है और उसके पीछे कारण यही है जो हमने आपको लगातार बताया है कि HDFC bank का अगर थोड़ा आप शॉर्ट टू मीडियम टर्म का ट्रेंड देखेंगे थोड़ा नेगेटिव साइड पे बना हुआ है चार्ट, पर जिस दिन भी HDFC bank में कैचअप रैली आएगी, क्योंकि most of the other counter जो है पॉजिटिव साइड पे लग रहे हैं, तो ये जो ग्लोबल फैक्टर्स के कारण, खासकर जो ग्लोबल मैक्रो इकोनॉमिकल फैक्टर्स के कारण मार्केट के अंदर मजबूती आई है, आने वाले दिनों में आपको bank Nifty में भी मजबूती और देखने को मिल सकती है। अब बात करते हैं कि आज ग्लोबल मार्केट कैसे पैन आउट हो रहे हैं। तो सबसे पहले बात कर रहे हैं यूएस मार्केट से। डाउ जोन्स, नैस्डैक और स्टैंडर्ड एंड पुअर्स के जब हम चार्ट का एनालिसिस अभी थोड़ी देर पहले कर रहे थे तो हमारा यह मानना है कि थोड़ा आज फ्लैट टू साइडवेज ट्रेंड रह सकता है। ओवरऑल डाउ जोन्स जो है वो 8 पॉइंट नीचे चल रहा था, मतलब ऑलमोस्ट फ्लैट साइडवेज ट्रेंड देखने को मिला है। यूरोपियन मार्केट की बात करें, वहां से भी जो सिग्नल है थोड़ा फ्लैट टू नेगेटिव साइड पे ही है। कोई मेजर स्ट्रेंथ अभी चार्ट्स पे, यूरोपियन चार्ट्स पे नहीं दिख रही है। चाहे हम फिटसी का चार्ट देखें, कैक या डेक्स जैसे जो इंपॉर्टेंट यूरोपियन इकोनॉमीज के इंडाइसेस है, वहां पे कोई स्ट्रेंथ देखने को नहीं मिल रही है। एशियन मार्केट की बात करें, वहां से जरूर Nifty bank Nifty के लिए पॉजिटिव सिग्नल है। खासकर हैंगसेंग और संघाई कंपोजिट जैसे जो stockmarket के इंडाइसेस हैं, जबरदस्त उसमें रिकवरी देखने को मिली है। और चाइना के जो इकोनॉमिकल डेटा भी आ रहे हैं काफी पॉजिटिव आ रहे हैं। अभी ध्यान होगा कि हमने आपको पीछे बताया था कि चाइना एक इंपॉर्टेंट जो है इकोनॉमिकल बूस्टअप पैकेज की बात कर रहा है। ये जो पैकेज आएगा स्टिमुलस पैकेज चाइना की इकोनॉमी को, जिसकी साइज 138 बिलियन डॉलर हो सकती है, इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर के ऊपर ये फोकस करेगा। बहुत जबरदस्त आपको रिकवरी देखने को मिल सकती है और हमारा ये मानना है कि चाइना में आने वाले दिनों में 5 से 5.5% के बीच में वहां की इकोनॉमिकल ग्रोथ रह सकती है। अब बात करते हैं, ये सारे इंपॉर्टेंट हमने जो है टेक्निकल आपको जो है इंडाइसेस हैं और एक्सचेंजेस हैं उनकी चर्चा कर ली। अब बात करते हैं सबसे पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट जिसने मार्केट को डोमिनेट किया वो यूएस के इन्फ्लेशन डेटा की बात है। यूएस का जो इन्फ्लेशन का नंबर निकल के आया वो 3.2% निकल के आया है। पहला पॉइंट ये है कि जो एक्सपेक्टेशन थी वो 3.3% की थी, अर्थात उससे भी 10 बेसिस पॉइंट इन्फ्लेशन घट के आया है। दूसरी बात है कि लास्ट जो डेटा निकल के आया था इन्फ्लेशन का, वहां पे जो सीपीआई का यूएस का नंबर था वो 3.7% था। तो अगर आप वहां से देखेंगे तो ओवरऑल 50 बेसिस पॉइंट के आसपास का जो है इसमें डिक्लाइन देखने को मिला है। तो यूएस में भी जो इन्फ्लेशन है वो पिछले करीब करीब 3 से 4 महीने से जो है नीचे की तरफ रिवाइज हो रही है, अर्थात जो डाउनवर्ड ट्रेजेक्टरी में इन्फ्लेशन जा रही है वो काफी पॉजिटिव बूस्टअप हो सकता है वहां की इकोनॉमी के लिए। तो ये पहला इंपॉर्टेंट डोमिनेंट फैक्टर रहा है कि मार्केट में इस तरीके से बुलिश आपको गैप अप ओपनिंग और इस तरीके से स्ट्रेंथ देखने को मिल रही है। दूसरी बात है कि भारत का भी अगर आप सीपीआई का इन्फ्लेशन पिछले 3 महीने का देखेंगे तो अभी जो रिसेंट में सीपीआई का इन्फ्लेशन निकल के आया 4.87% के आसपास निकल के आया है, जो कि अक्टूबर महीने का इन्फ्लेशन है, काफी नीचे की तरफ आया। इसके पहले सितंबर महीने के इन्फ्लेशन की बात करें वहां भी आपको गिरावट देखने को मिली थी और उसके पहले भी गिरावट देखने को मिली थी। तो ओवरऑल पिछले 3 महीने से जो इन्फ्लेशन आ रहा है उसका ट्रेंड चार्ट अगर आप देखेंगे तो डाउनवर्ड ट्रेजेक्टरी में है। तो आने वाले दिनों में जो अगले महीने में या इस मंथ के एंड में जो आरबीआई की पॉलिसी होगी इस कैलेंडर ईयर के हिसाब से लास्ट बाई मंथली पॉलिसी, एक पॉलिसी और आपको फरवरी में देखने को मिल सकती है। तो उसके हिसाब में पूरी पॉसिबिलिटी यही है कि स्टेटस को मेंटेन होगा। और अगर आने वाले दिनों में इन्फ्लेशन इसी तरीके से डाउनवर्ड ट्रेजेक्टरी में कंटिन्यू रहती है तो हो सकता है कि आपको 25 बेसिस पॉइंट का जो इंटरेस्ट रेट है उसमें कट भी देखने को मिल सकता है और आरबीआई मार्केट को सरप्राइज कर सकता है। और अगर ये सरप्राइज कट आया तो आप मान के चलिए कि जो nifty है उसकी 21,000 की यात्रा शुरू हो सकती है। अब बात करते हैं तीसरे इंपॉर्टेंट फैक्टर की कि दोस्तों IT sector की दिग्गज कंपनी, भारत की one of the most valuable company in terms of market capitalisation Tata consultancy services ने बायबैक जो है अनाउंस कर दिया है। बायबैक की जो रिकॉर्ड डेट है वो 25 नवंबर 2023 है और जो प्राइस जिस पे बायबैक कंपनी करेगी 4150 रुपये पर शेयर के हिसाब से बायबैक होना है। 17,000 करोड़ के जो है साइज है इस बायबैक की। बायबैक क्या होते हैं? बायबैक में ये जो टेंडर रूट के माध्यम से जब आप बायबैक कंपनीज करती हैं उसके पीछे कारण क्या होता है, इससे जो उनका इक्विटी बेस है, इक्विटी कंसोलिडेशन जो होता है, साथ ही साथ कंपनी के पास जब भी एडिशनल कैश होता है जिसको उसको फर्दर ग्रोथ के लिए डिप्लॉयमेंट करने की जगह अगर उसको लगता है कि उसको अपना इक्विटी कैपिटल जो है कंसोलिडेट करना, साथ ही साथ कई बार कंपनीज को अपने फ्यूचर ग्रोथ को लेके काफी पॉजिटिव प्रॉस्पेक्ट दिखता है तो कंपनीज बायबैक करती हैं। खासकर IT sector की कंपनीज के अंदर आपने बायबैक लगातार देखा होगा। अब इन्वेस्टर्स के लिए बात यह है कभी वर्तमान में जो टीसीएस का शेयर है वो 3600 3650 के आसपास चल रहा है, तो वहां से भी अगर आप देखेंगे तो करीब करीब 500 पॉइंट के आसपास का प्रीमियम इसमें दिख रहा है। टीसीएस के मान लीजिए अगर आपके पास में 10 शेयर, इसका मतलब ये नहीं है कि कंपनी आपसे पूरे शेयर बायबैक कर लेगी। कंपनी जो है एक एक्सेप्टेंस रेशियो जो है अनाउंस करती है और उसके हिसाब से आप चाहे तो पूरे शेयर भी जो है टेंडर कर सकते हैं, पर कंपनी क्या एक्सेप्ट करेगी ये टोटल एक्सेप्टेंस रेशियो पे डिपेंड करता है, क्योंकि कंपनी को 17,000 करोड़ के आसपास के जो है बायबैक करना है। ओवरऑल जनरली जब भी बायबैक निकल के आते हैं कंपनीज के टेक्निकल ट्रेंड के ऊपर, प्राइस के ऊपर इसका पॉजिटिव असर पड़ता है। और ओवरऑल हमारा तो अभी भी मानना है कि IT sector जो है, जो कि हमारी डिजिटल थीम का एक इंटीग्रल पार्ट है, अभी लास्ट वीडियो में हमने अपनी डिजिटल थीम आपके साथ पूरी डिटेल में चर्चा की है। अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप जाके देख सकते हैं। खासकर जो स्विंग traders हैं, शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर्स हैं, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स हैं, आपको काफी इंपॉर्टेंट इन्वेस्टमेंट थीम की जानकारी इस वीडियो में मिलेगी। इस वीडियो के जस्ट पीछे वो वीडियो है, साथ ही साथ इस वीडियो में भी उसकी लिंक हम आपके लिए शेयर कर देंगे। तो ये जो टीसीएस का बायबैक है, जब ये बायबैक और डिटेल में उस समय जब डेट आएगी तब एक बार फिर हम आपको फर्दर अपडेट करेंगे। इसके अलावा दोस्तों टाटा ग्रुप की एक दिग्गज कंपनी जो है टाटा टेक्नोलॉजीज, उसका आईपीओ आने वाला है। ये जब आईपीओ 21-22 नवंबर के आसपास आने वाला है उस तरह हम आपसे डिटेल में चर्चा करेंगे। पहले भी हमने आपको टाटा टेक्नोलॉजीज को बताया कि किस तरीके से केपीआईटी टेक्नोलॉजीज जैसी कंपनीज जिस सेगमेंट में डील कर रही है उसी सेगमेंट में ये कंपनी आ रही है। दिग्गज पेडिग्री है, जिस तरीके से कॉर्पोरेट गवर्नेंस है and the kind of profit and return that company is generating, हमारा ये मानना है कि इस तरीके के आईपीओ जरूर आपके रडार पे होना चाहिए। अलॉटमेंट होगा या नहीं होगा, पर इस तरीके के आईपीओ में अगर आप सही स्टडी करके अपने फाइनेंशियल से एडवाइजर से आपको सलाह लेके पार्टिसिपेट करना चाहिए, क्योंकि जिस तरीके के बिजनेस सेगमेंट में कंपनी आ रही, फ्यूचरिस्टिक प्रोबेबिलिटी लग रही है, जब ये आईपीओ नजदीक आएगा तो एक डिटेल में पूरा हम एनालिसिस रखेंगे। साथ ही साथ आपको इसकी इंपॉर्टेंट हाईलाइट्स के अलावा रिस्क फैक्टर जरूर बताएंगे कि इसमें रिस्क फैक्टर भी क्या हो सकते हैं, क्योंकि आपको जो पॉजिटिव पॉइंट है वो अलग अलग पोर्टल्स में, वेबसाइट्स पे मिल जाएंगे। उनका एक संक्षिप्त में एनालिसिस हम रखेंगे, इन बिटवीन the line बताने की आपको कोशिश करेंगे, पर रिस्क फैक्टर और एक एक रिस्क फैक्टर का एनालिसिस आपके सामने रखेंगे। तो आशा करते हैं कि आज का वीडियो POWER OF MARKET का आपको पसंद आया होगा। कल फिर एक इंपॉर्टेंट वीडियो में आपसे मुलाकात होगी। आपको केवल POWER OF MARKET को सपोर्ट करना है, लाइक शेयर कमेंट्स हमारे वीडियोस को करिए। वीडियो को दोस्तों शुरू से लेके अंत तक देखिए। 10 से 15 मिनट अगर आप अपने फाइनेंशियल एम्पावरमेंट के लिए दे रहे हैं तो ये कोई नुकसान का सौदा नहीं है, इससे आपको भविष्य में काफी बेनिफिट हो सकता है। और अगर आपके POWER OF MARKET से रिलेटेड कोई भी सजेशन है तो आप हमें ईमेल के माध्यम से, कमेंट के माध्यम से दे सकते हैं। ऑलमोस्ट हमेशा की तरह जो POWER OF MARKET team के व्यूअर्स हैं उनकी कोई भी क्वेरी है, हम हमेशा आपको कोशिश करेंगे कि आपको ऑन स्पॉट सपोर्ट कर सकें। कल फिर एक इंपॉर्टेंट वीडियो में मैं अभिषेक उपाध्याय आपसे मुलाकात करूंगा। कल तक के लिए गुड।